जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पे बात करने वाले हैं आपके SSC gd constable 2021 की भर्ती के बारे में और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आप सभी को देने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आप सभी को पूरी जानकारी मिल पाए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक अपडेट आप सभी को रेगुलर मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं इन्फॉर्मेशन की तरफ और यहाँ पे आप सभी को पूरी जानकारी देते हैं। तो देखिए, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप सभी का जो एग्जाम है वो लगभग ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है। छः सात दिन अभी आपके बचे हुए हैं, तो आठ दिन में लगभग आपका जो एग्जाम है वो पूरी तरह खत्म हो जाएगा। उसके बाद जो बात रहेगी वो रहेगी कट ऑफ और आगे होने वाले फिजिकल के बारे में। तो यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण जानकारी ये है आप सभी को, सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ कि आप सभी जानते हैं कि आप सभी कट ऑफ को लेकर काफ़ी परेशान रहते हैं और बहुत सारे लोगों की डिमांड थी, बहुत सारे लोगों का मैसेज कमेंट आ रहे थे कि सर आपके अनुमान से कितनी कट ऑफ हो सकती है, तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताइए। तो आप में से कुछ लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि मैं कट ऑफ आप सभी के लिए बनाऊं, तो जो मुझे लगता था वो मैंने आप सभी के लिए कट ऑफ बनाई थी। हालांकि आप सभी जानते हैं कि उस बात का कोई प्रमाण तो है नहीं कि एग्जैक्ट कट ऑफ इतनी होगी और ना ये बात बिल्कुल रियल हो सकती है और ना शायद आपको कोई बता सकता। लेकिन आप में से कुछ लोगों की डिमांड होती है कि भाई कट ऑफ के बारे में एक बार बता दीजिए कि आपका आइडिया क्या हो सकता है, कितनी कट ऑफ हो सकती है। तो वही मैंने आपको कट ऑफ भी बता दी थी, वीडियो बना दिया था। तो उसके लिए आप कोई बाउंड नहीं है कि आप उस चीज़ को माने, क्योंकि हो सकता है आप भी उस चीज़ को एनालिसिस करके ये मान सकते हैं कि कितनी कट ऑफ जा रही है। तो आपने खुद एग्जाम दिया तो आपको अच्छे से पता होगा कि कितनी कट ऑफ जा सकती है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप बात को माने या ना माने। वो जो मुझे लगता है वो मैंने आप सभी के लिए बना दिया था क्योंकि आप सभी लोग चाह रहे थे। तो ऐसी कट ऑफ हो सकती है जैसी मैंने बनाई थी, लेकिन उसकी कोई गारंटी नहीं है कि ऐसी ही कट ऑफ होगी। अब देखिए, इसके बाद जो मेन मुद्दे पे चलते हैं, तो मेन मुद्दा आप सभी को बता दें कि देखो कट ऑफ वगैरह सारी चीज़ें ये है कि एक्सपेक्टेड ही आप सभी को, कोई भी कितना भी टैलेंटेड बंदा हो या ना हो वो मैटर नहीं करता, लेकिन हर बंदा आपको अनुमान से ही बताएगा, एग्जैक्ट कोई नहीं बताएगा। अब बात यह है कि आप सभी जानते हैं कि सेकंड फेज में जो आपका होगा वो होगा फिजिकल। तो यहाँ पे जितने कैंडिडेट क्वालिफाई होंगे उन सभी कैंडिडेट का आपका फिजिकल करवाया जाएगा। और फिजिकल के लिए आप सभी को बता दें कि बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलता। जब आपका फाइनल रिजल्ट आ जाता है तो उसके बाद अगर आप तैयारी करना शुरू करते हैं बेसिक से, तो आप ये मान के चलिए कि आपका रनिंग में फेल होना निश्चित है, कोई नहीं रोक सकता आपको, रनिंग में आप फेल ही हो जाओगे। होने का रीज़न ये है, जब फिजिकल स्टार्ट होते हैं तो बहुत सारे लोगों को लगता है कि बहुत कम लोग फेल होंगे, लेकिन आप सभी को बता दें कि पाँच किलोमीटर की रनिंग होती है, चौबीस मिनट में आप सभी को करनी होती है। तो रनिंग के लिए आपको भले ही लग रहा हो काफ़ी टाइम है, लेकिन जो प्रैक्टिस करता है उसके लिए तो बहुत टाइम है, लेकिन जिसने प्रैक्टिस नहीं की है उसके लिए बहुत ही कम टाइम होता है और वो पास नहीं कर पाता। ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट होंगे जो कि अपने आप में बहुत ही अच्छे मार्क्स लेके आएंगे, लेकिन होगा क्या, वो फिजिकल में आउट हो जाएंगे। तो गलती हम कहाँ पे करते हैं, गलती यहाँ पे करते हैं कि हम इंतजार करते हैं रिजल्ट का।
कि जब रिजल्ट आ जाएगा, हमें कंफर्म हो जाएगा कि हम पास हो गए, उसके बाद अपनी फिजिकल की तैयारी शुरू करेंगे और उन्हें जाके बीच में से निकलना होता है, यानी ऑलमोस्ट सिलेक्शन के इतने करीब पहुंच के उन्हें भर्ती से बाहर होना पड़ता है। तो आप सभी से मैं निवेदन करना चाहूँगा कि अगर आपको अंदर से एक परसेंट भी अगर लगता है कि आपका एग्जाम निकल जाएगा, क्वालिफाई आप कर जाएंगे, तो अभी से अपनी रनिंग की तैयारी जो है वो शुरू कर दें और वही आप सभी के लिए बहुत ही बेहतर चीज़ होगी। क्योंकि अगर आप ऐसी गलती करते हैं तो इसका हर्जाना आपको बहुत ही ज़्यादा भुगतना पड़ सकता है। क्योंकि इन चीज़ों को मैं इसलिए आप सभी को कह रहा हूँ कि 50% लगभग आपके जो कैंडिडेट होते हैं वो फिजिकल में फेल हो जाते हैं। जब आपके फिजिकल होंगे तो आपको मेरी बात पे यकीन हो जाएगा, या ऑलरेडी जो लोग फिजिकल दे चुके हैं पिछली भर्तियों में उन्हें कंफर्म होगा कि कितने ज़्यादा कैंडिडेट फेल होते हैं। इसलिए मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी आपका एग्जाम हो चुका है और आप सभी को पता चल गया होगा कि आपका कितना स्कोर बन सकता है, आपका एग्जाम निकलेगा या नहीं निकलेगा, तो आप खुद से पूछें। अगर आपको विश्वास है कि आपका एग्जाम निकल जाएगा तो अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। तो आने वाले जो भी दिनों में आपके एग्जाम होने वाले हैं, जिसका भी एग्जाम होगा, होने के बाद तुरंत बाद आपको अपने फिजिकल पे कंसंट्रेट करना और फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी है, क्योंकि एकमात्र इवेंट बचेगा जिसमें आपका रोल रहेगा। क्योंकि मेडिकल तो ये है, बंदा अगर फिट है तो फिट है, अनफिट है तो अनफिट है, उसके लिए वो कुछ नहीं कर सकता, लेकिन थोड़ी बहुत अपनी सेफ्टी जरूर रख सकता। लेकिन फिजिकल एक ऐसा इवेंट है जो टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा, लक वगैरह उसमें कुछ काम नहीं करता। क्योंकि देखो क्वेश्चन पेपर रिटन एग्जामिनेशन होता है, उसमें भी बहुत सारी चीज़ें लक के ऊपर डिपेंड करती हैं, लेकिन फिजिकल में तो कुछ भी लक के ऊपर डिपेंड नहीं करता। आपने तैयारी की, आपने मेहनत की तो डेफिनेटली आप फिजिकल को क्वालिफाई करोगे। अगर आपने तैयारी नहीं की तो आप फिजिकल को क्वालिफाई नहीं करोगे। केवल रनिंग होती है, उसके अलावा और कोई इवेंट आप सभी का होता नहीं है। तो बहुत ही बेहतरीन मौका है, क्योंकि बहुत सारे टॉपर लोग जो होते हैं वो यही गलती करते हैं कि वो अपनी फिजिकल की तैयारी नहीं करते। तो इस वीडियो में आप सभी को यही गुजारिश करना चाहूँगा कि सभी लोग अपनी फिजिकल की तैयारी में जुट जाइए। अगर किसी भी तरीके का कोई डाउट रहता है या कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, या मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं अवधेश चौधरी के नाम से, या study for dreams वन के नाम से, कहीं पर भी जाकर मुझे मैसेज कर सकते हैं, तो मैं आप सभी के रिप्लाई कर दूंगा। तो उम्मीद करता हूं कि ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सभी के लिए जरूर पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि इन फ्यूचर भी आप सभी को रेगुलर इस तरीके की अपडेट मिलती रहे। हर एक इन्फॉर्मेशन जो होती है उसकी इंटेंशन सिर्फ और सिर्फ आप सभी का प्रॉफिट होता है कि कैसे भी करके आपको कुछ ना कुछ दिया जाए जिससे कि आपका बेनिफिट हो, प्रॉफिट हो, और आप भर्ती के पास पहुंच के ऐसा ना हो कि भर्ती से बाहर हो जाएं। तो हमारा जो उद्देश्य होता है वो यही होता है कि कैसे भी करके आपका सिलेक्शन हो जाए। तो साथियों फिलहाल के लिए बस इतना ही, अगली वीडियो में मिलेंगे बहुत ही जल्दी। सो thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।